नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi organic dairy farm में आपका स्वागत है। पशुओं के लिए दाना मिश्रण के बारे में आज हम जानकारी देना चाहते हैं। पशुओं के दाना मिश्रण में काम आने वाली पदार्थों का नाम जान लेना ही काफ़ी नहीं है, क्योंकि यह ज्ञान पशुओं के राशन परिकलन करने के लिए काफ़ी नहीं है। एक पशुपालक को इससे प्राप्त होने वाली तत्वों के आधार पर संतुलित दाना मिश्रण बनाने में सहायता मिल सकती है। नीचे लिखे गए किसी भी एक तरीके से यह दाना मिश्रण बनाया जा सकता है, परंतु यह निर्भर करता है। मक्का, जौ, जई चालीस किलो मात्रा में लें, बिनौले की खल सोलह किलो लें, मूंगफली की खल पंद्रह किलो लें, गेहूं की चोकर पच्चीस किलो लें, मिनरल मिक्सचर दो के जी लें, साधारण नमक एक के जी लें और ये सौ किलो दाना मिश्रण तैयार हो गया है। दूसरा जो मेथड है, जौ तीस किलो, सरसों खल पच्चीस किलो, बिनौले का खल बाईस किलो, गेहूं की चोकर बीस किलो, मिनरल मिक्सचर 2किलो, साधारण नमक एक किलो, ये भी सौ किलो का बाटा तैयार हो गया है। और तीसरा जो है, मक्का या जौ चालीस किलो, मूंगफली की खल बीस किलो, दाल की चूरी सत्रह किलो, चावल की पॉलिश बीस किलो, मिनरल मिक्सचर 2किलो, साधारण नमक एक किलो, ये भी सौ किलो का दाना मिश्रण तैयार हो गया है। चौथा नंबर जो दाना मिश्रण है, गेहूं, जौ या बाजरा बीस किलो, बिनौले की खल सत्ताईस किलो, चने का चूरी पंद्रह किलो, बिनौले का खेल पंद्रह किलो, आटे की चोकर बीस किलो, मिनरल मिक्सचर 2किलो, नमक एक किलो, कुल सौ किलो का ये दाना मिश्रण तैयार है। और कुछ एक दाना मिश्रण जो हमने अपने तरफ से बनाई है, उस संपूर्ण दाना मिश्रण के बारे में मैं बता रहा हूँ। पाँचवें नंबर पे गेहूं, मक्का, जई या बाजरा पचास किलो लें, बिनौला, सरसों खल, तीसी का खल, राई का खल, सूरजमुखी का खल पैंतीस किलो लें, गेहूं का चोकर दस किलो लें, चावल के पॉलिश पच्चीस किलो लें, दालों की चूरी पंद्रह किलो लें, सोयाबीन की चूरी दस किलो लें, मछली की दाना दस किलो लें, मिनरल मिक्सचर तीन किलो लें, साधारण नमक दो किलो लें। कुल दाना मिश्रण 150 किलो का तैयार हो गया है। ऊपर दिया गया कोई।
कम से कम चार से पाँच किलो हरा चारा और या कम से कम पंद्रह से बीस किलो बड़े जानवरों को हरा चारा देने की आवश्यकता पड़ती है। दाना मिश्रण के गुण व लाभ, यह स्वादिष्ट एवं पौष्टिक होता है, ज़्यादा पाचक होता है। अकेले खल, बिनौले या चने से यह सस्ता पड़ता है। पशुओं का स्वास्थ्य ठीक रहता है, बीमारी से बचने के लिए क्षमता प्रदान करता है, दूध व घी में बढ़ोतरी करता है। भैंस व गाय ब्यात नहीं मारती है। भैंस व गाय अधिक समय तक दूध देती है। कटरे व कटरिया को जल्द यौवन प्राप्त करती है। संतुलित दाना मिश्रण कितना खिलाएँ? शरीर के देखभाल के लिए गाय के लिए 1.5 किलो प्रतिदिन व भैंस के लिए दो किलो प्रतिदिन। दुधारू पशुओं के लिए पशुओं के लिए गाय प्रत्येक 2.5 लीटर दूध के पीछे अढ़ाई लीटर दूध के लिए एक किलो दाना मिश्रण दें। भैंस प्रत्येक दो लीटर दूध के लिए एक किलो दाना दें। गाभिन गाय और भैंस के लिए छः महीने से ऊपर की गाभिन गाय और भैंस को एक से अढ़ाई किलो तक दाना प्रतिदिन फालतू देना चाहिए या ज़्यादा देना चाहिए। बछड़ियों के लिए एक किलो से अढ़ाई किलो तक दाना प्रतिदिन उसकी उम्र या वज़न के अनुसार देना चाहिए। गायों को आ, इन बातों का ध्यान रखें और संतुलित आहार खिलाएँ। गाय आपकी तंदुरुस्त, स्वस्थ और रोग मुक्त रहेगी और दूध भी ज़्यादा देगा। थैंक दोस्तों बयाने के इक्कीस दिन तक गायों को सामान्य खाना ही दें। गाय का बच्चा जब तीन महीने का हो जाए तब गाय का दूध कम हो जाए तो उसे तीस ग्राम दिन में एक बार जवस ज व स औषधि खिलाएँ, दूध कम नहीं होगा। रोग, दुधारू गाय व भैंस को बढ़ाने के उपाय औषधि है 200 से 300 ग्राम सरसों का तेल, 250 ग्राम गेहूँ का आटा लेकर दोनों को आपस में मिलाएँ। साथ में समय पशु को चारा व पानी खाने के बाद खिलाएँ। इसके बाद पानी नहीं देना और यह दवाई भी पानी के साथ नहीं देना है अथवा पशु को खांसी हो सकती है। पशु के चारा व बिनौले आदि जो खुराक देते हैं वह देते रहना चाहिए। सात से आठ दिनों तक खिलाएँ, फिर दवा बंद कर देना चाहिए। दूध में फैट एसएनएफ कैसे बढ़ाएँ? दूध में फैट और एसएनएफ की मात्रा होती है, वो आहार के साथ पशु के जीन और नस्ल पर निर्भर करता है। अगर आप वही आहार को अलग नस्ल के पशु को देंगे, फिर भी उसका जो फैट की मात्रा है, उसमें बहुत ही ज़्यादा फ़र्क रहता है। अगर आपके दूध को फैट के आधार पर बेचना है तो पशु खरीदते समय उनका फैट की मात्रा की जांच करवा लें या चेक कर लें। ऐसे में पशुपालक अपने दुधारू पशु के हरे चारे और सूखे चारे का संतुलित आहार देकर दूध में वसा के मात्रा को बढ़ा सकते हैं। किसान भाई नीचे दिए गए फार्मूलों से फ़ायदा उठा सकते हैं। यह राशन पशुओं को देना होता है जो दूध बढ़ा देती है। सौ ग्राम सौ ग्राम टाटा नमक, दो सौ ग्राम सरसों का तेल, सौ ग्राम गुड़ और सौ ग्राम कैल्शियम, इन चारों को मिलाकर पशुओं को दें। इससे अंदर की कमजोरी कम होगी और पशु जितना ज़्यादा हो सकेगा दूध में फैट और एसएनएफ भी बढ़ेगा। धन्यवाद।